दोस्तों, आज के आधुनिक युग में सभी की दिनचर्या ऐसी है कि वे अपने लिए आधा घंटा या फिर एक घंटा भी नहीं निकाल सकते, जिसके परिणाम स्वरूप लोग एंग्जाइटी, डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन जैसी लाइलाज बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। दोस्तों, आपको एक अच्छा जीवन बिताने के लिए आपका खुश रहना बहुत मायने रखता है। दोस्तों, अगर आपके जीवन में कोई लक्ष्य नहीं है तो आप ये समझ लीजिए कि आपका जीवन किसी जानवर से कम नहीं है। दोस्तों, आज कपिल शर्मा को शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो नहीं जानता होगा। कपिल शर्मा अपनी लाजवाब कॉमेडी और सेंस ऑफ ह्यूमर के लिए हमेशा सोशल मीडिया की सुर्खियों में रहते हैं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कपिल शर्मा के बारे में, जो लोगों को हंसाने के लिए कॉमेडी करते हैं, लेकिन उनके जीवन ने उनको बहुत रुलाया है। कपिल शर्मा का जन्म 2 अप्रैल 1981 को अमृतसर में हुआ। उनके पिताजी जितेंद्र कुमार पंजाब पुलिस में हेड कांस्टेबल थे। कपिल शर्मा जब छोटे थे तब वे सिंगर बनना चाहते थे। उनका परिवार बहुत खुशहाल था। उनके परिवार में कुल पाँच लोग थे। कपिल को एक बहन और एक भाई था और वे अपनी ज़िंदगी से बहुत खुश थे। तभी अचानक उन्नीस में कपिल के पिताजी जितेंद्र कुमार को कैंसर हो गया, जिसके बाद उनकी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ख़राब हो गई। कपिल ने घर की परिस्थिति को संभालने के लिए छोटी मोटी नौकरियां करनी शुरू कर दी। अब उनके परिवार से मानो खुशी छिन गई हो। कपिल को झटका तो तब लगा जब 2004 में उनके पिता की मृत्यु हो गई। उनकी आर्थिक स्थिति इतनी ख़राब थी कि अंतिम संस्कार के लिए भी उनके पास पैसे नहीं थे। लेकिन फिर भी कपिल ने हार नहीं मानी और मेहनत करते चले गए। और आज कपिल शर्मा किस मुकाम पर है ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको ज़रा भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दें।